पौराणिक कथा और धार्मिक महत्व तो ऐसे तो माना जाता है कि दीपावली का त्योहर भगवान राम जी राम के जीत कर आयोध्य और लौटने के खुशी में किया जाता है मगर इस दिन मुख्यर से लक्ष्मी गर्णिश जी की पूजा की जाती है इनकी पूजा के बिना या त्योहर अधूरा माना जाता है तो आये हम जानते हैं कि लक्ष्मी गर्णिश जी पूजा से जूड़े कुछ पौराणिक कथा और धार्मिक महत्व एश्वर्य और वैभव की प्राप्ति मान लक्ष्मी धन की देवी है वहा हम सबी जानते हैं मान लक्ष्मी के गर्टपा से ही एश्वर्य और वैभव की प्राप्ति होती है कार्थिक अमवश्चा की पावंतिती पर धन की देवी को प्रशन कर समरिद्धी का आशिरवाद लिया जाता है दीपा वली से पहले आने वाले शरत पूर्णी पाकिते होर कामा लक्ष्मी की जन्मोत्सव की तरह मनाय जाता है फिर दीपा वली पर उनका पूजन कर धन धान लिया जाता है गणपति पूजा का महांत गणपति को बुद्धी के देवता का आजाता है इंदु धर्न में कोई पूजा गनपती जी की पूजा की पिना पूरी नहीं होती। निफावाली पर गनपती पूजा की यहां भी एक वजा है। वहां धन का उपयोग सही काड़ियों के लिए करें इसी कथा के साथ दिवावाली पर गनपती की पूजा की जाती है कि है प्रतम पूजनी ये गनपती हमें सद्रिद्धी प्रतान कर संमार्ग पर आगे बढ़ने का वर्दान दे। मतलब हमें अच्छी बुद्धी तो वह अच्छा ग्यान दोता कि हमें जो धन की देवी का पूजन करके जो धन मिली उसका हम सही इस्तमाल कर सके। मतली छविखार बुद्धी देवी इस जी को में जयता